Hello everyone, welcome back to my channel. तो तो फ्रेंड्स, मेरे यहाँ बहुत ही खूबसूरत हाइब्रिड वैरायटी का लेमन कलर का, लेमन येलो कलर का गुड़हल का प्लांट फ्लावर खिला है, तो वो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और एक बात आ, मुझे आपके साथ शेयर करनी है, मेरे पास एक देसी गुड़हल का प्लांट है जो मैंने खुद कटिंग से ग्रो किया है और वो पूरी तरह से डैमेज हो गया था, जिसे मैंने बहुत अच्छे से रिकवर कर लिया है। तो वो भी, उसका भी सीक्रेट मैं आज इसी वीडियो में बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। और ये देखिए मेरा गॉर्जियस लेमन येलो कलर का हाइब्रिड वैरायटी का गुड़हल का फ्लावर, और ये ये मैंने खुद कटिंग से ग्रो किया है। और और ये फ्लावर मैंने बहुत ही रेयर देखा है। वैसे सिंगल पेटल के मैंने गुड़हल के हाइब्रिड वैरायटी के बहुत देखे हैं नर्सरी, ऐसे इस, इस कलर का मैंने बिल्कुल भी नहीं देखा है और ना ही किसी के घर में भी देखा है। एक जगह पे मुझे मिल गया तो मैं ये लेकर आ गई, इसकी कटिंग लेकर आ गई और मैंने इसे ग्रो किया और ये बहुत अच्छे से लग चुका है प्लांट, बहुत अच्छे से ग्रो कर चुका है। इससे पहले भी एक एक फ्लावर इसके आ चुके हैं और इस बार इसके दो फ्लावर खिल गए, तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, लग रहा है ये प्लांट। और इसे मैंने अभी आठ इंच के पॉट में लगाया है। और वैसे ये स्लो ग्रोइंग प्लांट है, ज़्यादा बढ़ता है नहीं। इसकी ब्रांचेस बढ़ने के लिए मैंने इसे बीच बीच में कटिंग करती रहती हूँ। तो ये इतना ही एक फुट का ही है। और देखिए ये एक फुट का ही है। और देखिए फ्रेंड्स, इसका फ्लावर कितना गॉर्जियस है और ये yellow colour, lemon yellow colour है। और फ्रेंड्स, इसकी अगर सॉइल की बात की जाए तो इसमें सिक्सटी परसेंट गार्डन सॉइल ली है मैंने और, और टेन परसेंट काउडंग कंपोस्ट और, और टेन परसेंट रिवर सैंड ली है मैंने। ये तीन चीज़ों में ही मैंने लगाया था तो और बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो अगर आपको कहीं मिले ये तो आप ज़रूर अप, आपके गार्डन में ज़रूर ऐड करें फ्रेंड्स। तो ये देखिए, तो मेरे पास तीन चार गुड़हल है। एक गुड़हल तो मैंने नर्सरी से लेकर आई हूँ, लेकिन तीन गुड़हल जो है मैंने कटिंग से ही ग्रो किए हैं। तो आइए मैं दिखाती हूँ आपको। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा है देसी गुड़हल का प्लांट। ये मेरा छः साल पुराना प्लांट है और इसे ये थोड़ा सा डैमेज हो गया था, लेकिन अब देखिए ये रिकवर हो चुका है। और इसे मैंने कैस किस तरह से रिकवर किया ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगी। तो ये देखिए अभी पाँच छः फ्लावर्स आ चुके हैं और वैसे भी दो तीन दो तीन फ्लावर तो रोज़ खिलते ही रहते हैं और काफ़ी। और ये वाला जो पिंक कलर का है ये मैंने नर्सरी से लाया था, मेरा देसी वैरायटी का है और बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है, अभी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। आपको इसके पत्ते थोड़े छोटे दिख रहे होंगे क्योंकि अभी मुझे आ, मैंने इसकी आ, मिट्टी में पानी नहीं डाला है क्योंकि मुझे इसे लिक्विड फर्टिलाइज़र देना है। तो मैंने इसे दो तीन दिन से पानी नहीं डाला, इस वजह से थोड़ा सा आपको मुरझाया ऐसा लग रहा होगा। लेकिन फ्लावर देखिए कितने फ्रेश लग रहे हैं एकदम। और पाँच छः फ्लावर आज तो खिल चुके हैं, रोज़ तो वैसे दो तीन तो खिलते ही रहते हैं। तो ये मेरा प्लांट रिकवर हो चुका है। एक गलती कर दी थी जब मुझे इतना नॉलेज नहीं था, इसका रूट बाउंड हो गया था, तो मैंने इसे गलत वक्त पे पॉट से निकाला, उसकी मिट्टी चेंज की और उसके रूट्स की हार्ड प्रूनिंग की।
रिपोर्टिंग के बाद मैंने इसे धूप में ही रखा। इस वजह से ये बहुत डैमेज हो गया था, इसके पत्ते रोज़ मुरझा जाते थे। तो फिर मैंने आ, सोचा कि इतना बड़ा प्लांट मैं खोना भी नहीं चाहती थी क्योंकि मैंने इसे कटिंग से ग्रो किया है। तो इस वजह से मैं इसे बिल्कुल भी खोना नहीं चाहती थी। तो इस वाले तो फिर मैंने गूगल पे सर्च किया, थोड़ा स्टडी किया, उसके बाद मुझे पता चला कि इस, ऐसे इस तरह के प्लांट एप्सम सॉल्ट से रिकवर हो सकते हैं। तो उसके बाद मैंने एप्सम सॉल्ट लेकर आई और उसका मैंने इसके ऊपर स्प्रे करती रही। हफ्ते में एक बार मैंने महीने में दो बार मैंने पहले तो किया। थोड़ा मुझे ठीक हो ठीक हो, होता हुआ दिखा हुआ ये प्लांट। दूसरे महीने में मैंने हफ्ते में एक बार किया तो मुझे तो और और भी उसमें ग्रोथ दिखी मुझे। तो इस ऐसी इस तरह से मैंने इस प्लांट को रिकवर किया। थोड़ा टाइम लगा मुझे, रिकवर हो गया मेरा प्लांट। और अब देखिए इसका रिज़ल्ट आप देख पा रहे हैं, इसके इसमें भर भर के फूल आ रहे हैं अभी और बहुत ही खुश कर दिया इस प्लांट ने मुझे तो अभी। और इसकी धूप की बात की जाए फ्रेंड तो इसे छः सात घंटे की अच्छे से पूरी धूप मिलनी चाहिए, तभी ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और और ये एक गुड़हल है मेरे पास कि जो ये भी मैंने कटिंग से ग्रो किया है और इस, ये इसका ये ब्लड रेड कलर का गुड़हल का प्लांट है। इसका फ्लावर बहुत ही एकदम ब्लड रेड कलर का है, डार्क रेड कलर का। तो कैमरा में तो देसी गुड़हल के जैसे ही दिख रहा है। ये भी मैंने कटिंग से ग्रो किया है। इसमें भी काफ़ी कलियाँ बन रही है अभी। इसमें भी मैंने sixty percent garden soil, ten percent cow dung compost और टेन परसेंट रेत इसी तरह से मैंने soilmix किया हर पंद्रह दिन में मैं इसे लिक्विड फर्टिलाइज़र कुछ ना कुछ लिक्विड लिक्विड कुछ ना कुछ लिक्विड फर्टिलाइज़र देती रहती हूँ।
अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। और आज का मेरा गुड़हल का फ्लावर आप पसंद आया हो तो एक लाइक तो बनता है। Thanks for watching.